Hi friends, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा क्रिकेट के बारे में दो बड़ी खबर। SRILANKA ऑफर टू इंडिया कि हमारे पास आइए और कर लीजिए आईपीएल। दूसरा, पाकिस्तान यूएई के साथ मिलके बीट करेगा आईसीसी इवेंट्स। उसके बाद फुटबॉल के कुछ ट्रांसफ़र न्यूज़ भी रहेगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक, comment एंड share कीजिएगा और अगर इस चैनल में नए आए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले SRILANKA जो कह रहे हैं कि इंडिया से पहले कोविड नाइन्टीन को फ्री कर देंगे और बीसीसीआई जब ऑप्शन देती है कि आईपीएल नहीं होगा और आप आईपीएल करेंगे तो बाहर कर लीजिए, उसके अलावा आईपीएल अगर होगा भी तो कोई फॉरेन प्लेयर नहीं रहेगा या आईपीएल इस साल नहीं होगा। उससे बढ़िया है कि आप SRILANKA में ही आईपीएल कर लीजिए, ऐसा SRILANKA का प्रेसिडेंट समी सिल्वा ने भी बताया है। उसके बाद पाकिस्तान का कहना है कि जब हम अकेले बीट करने के कोशिश करते हैं वो बीट अप्रूव नहीं होती क्योंकि कोई आता नहीं। तो फिर यूएई के साथ मिलके उन्होंने सोचा है कि आईसीसी का इवेंट के लिए बीट करेंगे। उसके बाद आ जाते हैं फुटबॉल पे। तो फेडरेशन के लीग कमेटी ने ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दिया है कि 2019-20 I league champion Mohun Bagan है। उसके बाद आ जाते हैं ट्रांसफ़र न्यूज़ पे। चेन्नईयन एफसी Anirudh Thapa के साथ टू ईयर कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन कर ली है। अगले दो साल के लिए Anirudh Thapa चेन्नईयन एफसी के लिए ही खेलेगा। उसके बाद ईस्ट बंगाल ने थ्री प्लेयर को अपने टीम में कॉन्फर्म किया है। पहला खिलाड़ी है अंगोसाना लुआंग, जो कि मिडफील्ड पोजीशन का खिलाड़ी है और इस साल ट्राउ एफसी में खेल रहा था। इस खिलाड़ी को ईस्ट बंगाल ने अपने टीम में ले लिया है। उसके बाद दूसरा खिलाड़ी है लोकेन मितेई। इस खिलाड़ी को ईस्ट बंगाल ने टू इयर्स के लिए अपने टीम में साइन करा लिया है। इस 22 साल का खिलाड़ी मिडफील्ड पोजीशन में खेलता है और इस खिलाड़ी भी इस साल ट्राउ एफसी के लिए खेल रहा था। लोकेन मितेई ट्राउ एफसी के अलावा केरला ब्लास्टर्स और रियल कश्मीर में भी खेला है। उसके बाद जो आते हैं वो है जमशेदपुर एफसी का गोलकीपर मोहम्मद रफ़ीक अली सरदार। इस गोलकीपर को ईस्ट बंगाल ने अपने टीम में दो साल के लिए साइन करा लिया है। रफ़ीक अली सरदार यूथ करियर में भी ईस्ट बंगाल के लिए खेले हैं। तो देखते हैं रफ़ीक अली सरदार अगले साल ईस्ट बंगाल में कैसा परफॉर्मेंस करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मेरा इतना ही था। मिलते हैं अगले वीडियो पे। बाय।